Na Kajare Ki Dhar, ना मोतियों के हार, ना कोई किया श्रृंगार, फिर भी कितनी सुंदर हो तुम, कितनी सुंदर हो। Dil Har Koi Deta Hai, हम जान भी तुझको देंगे। एक बार तो सब मरते हैं, एक बार तो सब मरते हैं, हम तुझ पर सौ बार मरेंगे। भूल नहीं सकता ये सदमा, याद हमेशा आएगा। किसी ने ऐसा दर्द दिया जो बन के मुझे तड़पाएगा। नहीं तेरा कोई दोष, दोष मदहोश है तू हर वक्त वक्त। तू चीज बड़ी है मस्त मस्त, तू चीज बड़ी है मस्त। हो डूबा दरिया में खड़ा मैं साहिल पर, तू बिजली बनकर गिरी मेरे दिल पर। भर नहीं सकते जख्म ये दिल के कोई साल महीने में, कोई साल महीने में। हो Subah Se Lekar Sham Tak, शाम से लेकर रात तक, रात से लेकर सुबह तक, सुबह से फिर शाम तक मुझे प्यार करो, हो मुझे प्यार करो। हे हे आहा हा हा, हे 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 आहा। Tip Tip Barsa Paani, पानी ने आग लगाई, आग लगी दिल में तो दिल को तेरी याद आई।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिलीप और एक बार फिर हमारे YouTube channel RozEkFilm में आपका स्वागत है। 90s Nostalgia पर बात कर रहे हैं हम लोग और ये सीरीज़ जो है इसका नाम है Cassette Classics. मेरे छोटे भाई प्रदीप लगातार हमारे साथ बने हुए हैं और आज हम बात करेंगे 1994 की रिलीज फिल्म Mohra के साउंड ट्रैक की। Mohra का ये जो कैसेट है ये विनस रिकॉर्ड्स पे है और मेरे पास जो कैसेट है ये 2003 की पैकिंग है। ये आखिर आखिर का दौर था कैसेट्स का, तब की ये पैकिंग है। और इसमें जो कैसेट है ये आप देख सकते हैं फ्रंट पे Akshay Kumar और Raveena Tandon जो कि फिल्म के लीड पेयर थे, उनकी इमेज देख सकते हैं आप। और इसके अलावा कैसेट में कहीं भी Sunil Shetty या Naseeruddin Shah की इमेज नहीं है, क्योंकि ये पोस्ट 2000 की पैकिंग है, तो इसमें Akshay Kumar को जो है वो ज़्यादा तवज्जो दी है, क्योंकि इस वक्त तक Sunil Shetty का करियर उतना अच्छा जा नहीं रहा था, तो हम समझ सकते हैं कि इस पे जो फीचर है वो अक्षय और Raveena का है। अगर इस कैसेट की बात करूं तो ये कैसेट जो है इसकी कंडीशन बहुत अच्छी नहीं है, क्योंकि बहुत लंबे समय से ये बॉक्स में पड़ी हुई थी और इस वजह से इसका कवर जो है ये पेपर इस हार्ड कवर पे चिपक गया है, तो इसे हम कवर को मैं आपको बाहर निकाल कर नहीं दिखा पाऊंगा जैसे आमतौर पे सभी कैसेट्स के साथ मैं करता हूं, क्योंकि ये इतनी बुरी तरह चिपका है कि अगर इसे हम बाहर निकालेंगे तो ये फट जाएगा। अगर हम अंदर देखें कैसेट के अंदर, तो ये कैसेट जो है ये पोस्ट 2000 वाला कैसेट है विनस का, तो ये ट्रांसपेरेंट कैसेट है। आप देख सकते हैं कि आ, इसमें फिल्म का टाइटल नहीं है और विनस के उस दौर की जितनी भी कैसेट आई है पोस्ट 2000 की, आ, उसमें ये प्रॉब्लम रही है कि फिल्म का टाइटल जो है वो नहीं दिया जाता था, और इस कैसेट के साथ भी ऐसे ही है। कैसेट के सामने आ, Mohra टाइटल आप देख सकते हैं, डिटेलिंग की अगर बात करें तो, और नीचे जो है प्रोड्यूसर का नाम है Gulshan Rai और उनके बेटे Rajiv Rai ने ये डायरेक्ट की थी, जो त्रिदेव और विश्वात्मा जैसी फिल्में इससे पहले बना चुके थे। और इसके अलावा लिरिक्स जो है वो Anand Bakshi और Indivar के थे इस फिल्म में, और म्यूज़िक Viju Shah का था। Viju Shah जो कि कल्याण जी आनंद जी के बेटे थे, आ, कल्याण जी के बेटे थे, आनंद जी उनके चाचा लगते हैं। अंदर जो है आपको पूरी डिटेलिंग मिलेगी गानों की, साइड ए साइड बी के गाने क्या है, किसके लिरिक्स है, ये सारी चीज़ें डिटेल है इसमें। और इस तरफ आप जो है वो गानों के टाइटल देख सकते हैं, गानों के नाम देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको Viju Shah जो कंपोज़र है, उस दौर के कैसेट में जैसे देखा जाता था, आ, उनकी तस्वीर आपको मिलेगी। और यूनिक थोड़ा सा इसमें मुझे लगा आ, जो Gulshan Rai और Rajiv Rai की भी छोटी छोटी इमेज आप देख पाएंगे पीछे। तो डायरेक्टर की इमेज बहुत कम मैंने देखी है कैसेट्स के ऊपर, तो ये थोड़ा सा यूनिक कैसेट था। हालांकि हालत बहुत ख़राब हो गई है इस कैसेट की। तो चलिए सबसे पहले गानों की बात करते हैं। साइड ए की अगर हम बात करें तो पहला गाना है Tu Cheez Badi Hain Mast Mast, जो इस एल्बम का ही नहीं, इस फिल्म का ही नहीं, इस पूरे डेकेड का 90s के सबसे बड़े हिट गानों में से एक गाना था और इसे गाया था Udit Narayan, Kavita Krishnamurthy ने। Anand Bakshi साहब ने इसके लिरिक्स लिखे थे। Tu Cheez Badi Hain Mast Mast पहले Udit Narayan के साथ सपना मुखर्जी गाने वाली थी, लेकिन जो फिल्म के डायरेक्टर थे Rajiv Rai, वो चाहते थे कि ये गाना Kavita Krishnamurthy गाए और सपना मुखर्जी जो पहले भी Viju Shah के साथ त्रिदेव और विश्वात्मा जैसी फिल्मों में काम कर चुकी थीं, उनकी जगह पर Kavita Krishnamurthy ने ये गाना गाया Udit Narayan के साथ।
Tu Cheez Badi Hain Mast Mast, Tu Cheez Badi Hain मस्त, नहीं तुझको कोई होश होश, नहीं तुझको कोई होश होश, उस पर जो बन का जोश जोश, नहीं तेरा, नहीं तेरा कोई दोष दोष, मदहोश है तू हर वक्त वक्त, Tu Cheez Badi Hain Mast Mast, Tu Cheez Badi Hain मस्त।
Tu Cheez Badi Hain Mast Mast, ये गाना जो है ये राग भीम पलासी पर बेस्ड है। कर्नाटिक म्यूजिक में इसे आभेरी कहा जाता है। ये गाना जो है नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब की हाईली पॉपुलर कव्वाली दमादम मस्त कलंदर से इंस्पायर्ड था और नुसरत साहब ने ख़ुद कहा था कि उनकी जो कव्वालियाँ लिफ्ट की गई है बॉलीवुड में, उनमें से ये गाना उनका सबसे पसंदीदा गाना रहा है। तो चलिए इस पॉपुलर नंबर के बाद अब बात करेंगे साइड ए के दूसरे गाने की। आ, साइड ए का दूसरा गाना जो था वो था Subah Se Lekar Sham Tak, जो एक रोमांटिक नंबर था और इसे भी Udit Narayan ने परफॉर्म किया था Sadhna Sargam के साथ और इसे लिखा था Anand Bakshi साहब ने।
हो Subah Se Lekar Sham Tak, शाम से लेकर रात तक, रात से लेकर सुबह तक, सुबह से फिर शाम तक, मुझे प्यार करो, हो मुझे प्यार करो, हो मुझे प्यार करो, मुझे प्यार करो।
और इस रोमांटिक नंबर के बाद अब बात करेंगे फिल्म के सैड सॉन्ग की, जो कि इस एल्बम का इकलौता सैड सॉन्ग है जिसे आवाज़ दी थी Kumar Sanu साहब ने और इस गाने को लिखा था Anand Bakshi जी ने। ये गाना था ऐ Kaash Kahin Aisa Hota.
ऐ काश कहीं ऐसा होता कि दो दिल होते सीने में, एक टूट भी जाता इश्क में तो तकलीफ ना होती जीने में, तकलीफ ना होती जीने में। ऐ काश कहीं ऐसा होता कि दो दिल होते सीने में।
Anand Bakshi साहब ने ये गाना जो है वो दिलीप कुमार साहब की फिल्म थी कलिंगा, जो कि कभी रिलीज़ नहीं हो पाई, उसके लिए लिखा था। बाद में ये पूरा गाना जो है वो Viju Shah के पास गया तो उन्होंने इसकी धुन तैयार की और उस वक्त क्योंकि वो Mohra में काम कर रहे थे, Mohra के साउंड ट्रैक पे काम कर रहे थे, तो उन्होंने Mohra के लिए इस सॉन्ग को इस्तेमाल कर लिया। और क्या कमाल का सिचुएशनल गाना था ये, आज भी उतना ही पॉपुलर है। इस गाने को सुनते वक्त ऐसे लगता है जैसे सानू दा ने जो है अपने पूरे जज्बात उड़ेल दिए हैं और बख्शी साहब की लिरिक्स को उन्होंने जो है अपनी आवाज़ के साथ जी लिया है।
भर नहीं सकते जख्म ये दिल के कोई साल महीने में, कोई साल महीने में। ऐ काश कहीं ऐसा होता कि दो दिल होते सीने में।
अब बात करेंगे साइड ए के चौथे गाने की, जो कि एक रोमांटिक नंबर है, आ, लेकिन बहुत ज़्यादा इस एल्बम में उतना पॉपुलर नहीं है ये गाना, इसे कम सुना जाता है। ये गाना था Dil Har Koi Deta Hai. अगर आप सानू दा के फ़ैन हैं तो I am sure आपने सुना होगा, लेकिन आ, बाकी लोगों ने शायद कम सुना होगा, क्योंकि आ, जिनके पास कैसेट या सीडी रही होगी इस फिल्म की वो तो ज़रूर सुने होंगे, लेकिन जिन्होंने यूट्यूब पर या फिल्म के ज़रिए इस एल्बम के गाने सुने हैं उन्होंने ये गाना शायद ही सुना होगा। ये गाना था Dil Har Koi Deta Hai, जिसे Kumar Sanu के साथ Alka Yagnik ने गाया था। एक रोमांटिक नंबर था ये और बहुत खूब इसे लिखा था Indivar साहब ने।
Dil Har Koi Deta Hai, हम जान भी तुझको देंगे। दिल हर कोई देता है, हम जान भी तुझको देंगे। एक बार तो सब मरते हैं, एक बार तो सब मरते हैं, हम तुझ पर सौ बार मरेंगे। दिल हर कोई देता है, हम जान भी तुझको देंगे।
तो दोस्तों, साइड ए के गानों की हमने बात कर ली और अब बात करेंगे साइड बी के गानों की। साइड बी का पहला गाना है Tip Tip Barsa Paani, जो बहुत ही पॉपुलर और बड़ा गाना था, बहुत लोकप्रिय था, बहुत मशहूर था और आज भी मशहूर है। आप टीवी चैनल्स पर, म्यूज़िक चैनल्स पर या एफएम चैनल्स पर इस गाने को सुनते रहे होंगे, अभी भी सुनते हैं। और हाल फिलहाल में आपने जो Akshay Kumar की रोहित शेट्टी के डायरेक्शन में बनी फिल्म सूर्यवंशी देखी होगी, तो वहाँ पर भी ये गाना रिक्रिएट हुआ था। ओरिजिनल गाना जो है वो Akshay Kumar और Raveena Tandon पर हुआ था। बहुत ही बोल्ड और हॉट गाना था उस समय के हिसाब से। और जो नया वर्जन था इसका सूर्यवंशी में, उसमें कैट ने रिप्लेस किया था Raveena Tandon को, लेकिन जो ओरिजिनल वाली बात थी वो मैं समझता हूँ इस गाने में नहीं आ पाई थी। तो चलिए ये गाना सुनते हैं।
टिप टिप बरसा पानी, पानी ने आग लगाई, आग लगी दिल में तो दिल को तेरी याद आई, तेरी याद आई तो छा गया मुझ पे दीवानापन, मेरे बस में नहीं मेरा मन, मैं क्या करूं। हे हे आहा हा, हे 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 आहा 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 आहा।
Tip Tip Barsa Paani ये गाना जो है Anand Bakshi साहब ने लिखा था। और ऐसा कहा जाता है कि जब ये एल्बम तैयार हो रहा था तो Anand Bakshi साहब जो है वो थोड़ा सा इस बात को लेकर ना नुकुर कर रहे थे कि पूरा एल्बम उनका नहीं है, कुछ गाने इसमें Indivar साहब भी लिख रहे हैं। लेकिन क्योंकि Viju Shah पुराने परिचित थे, उनके पिता के साथ भी उन्होंने काफ़ी काम किया है, तो फाइनली उन्होंने जो है बहुत राजी खुशी जो है इस एल्बम के लिए काम किया था। और अब बात करेंगे साइड बी के दूसरे गाने की, जो कि एक सोलफुल सॉन्ग मैं इसे कहूँगा। रोमांटिक नंबर तो है ही है, लेकिन बहुत ही कमाल का ये गाना था। ये गाना था Na Kajare Ki Dhar, आपने ज़रूर सुना होगा ये गाना। और इसे गाया था लेट Pankaj Udhas साहब ने और उनके साथ आवाज़ दी थी Sadhna Sargam जी ने, और इसे लिखा है Indivar ने।
Na Kajare Ki Dhar, ना मोतियों के हार, ना कोई किया श्रृंगार, फिर भी कितनी सुंदर हो तुम, कितनी सुंदर हो। मन में प्यार भरा और तन में प्यार भरा, जीवन में प्यार भरा, तुम तो मेरे प्रियवर हो, तुम ही तो मेरे प्रियवर हो।
साल 1935 की एक फिल्म है भारत की बेटी, उसमें एक गाना था तेरे पूजन को भगवान। अगर आप ये गाना सुनेंगे यूट्यूब पर तो आपको ये Na Kajare Ki Dhar जो गाना है उसकी धुन जो है वो थोड़े-थोड़े मिलते नज़र आएंगे और ख़ास तौर पे अंतरे जो है वो लगभग सिमिलर नज़र आएंगे। तो इसी गाने से इंस्पायर्ड होकर कल्याण जी आनंद जी साहब ने जो है वो 1970s में एक फिल्म के लिए गाना बनाया था Na Kajare Ki Dhar, जो गाया था उनके प्रिय गायक मुकेश जी ने। तो ये गाना जो है किसी कारण से, आ, रिलीज़ नहीं हो पाया था, क्योंकि ये फिल्म जो है वो कभी रिलीज़ नहीं हो पाई थी। तो ये अनरिलीज़ गाना जो है वो कल्याण जी आनंद जी के पास रखा हुआ था। फिल्म के प्रोड्यूसर जो है वो अक्सर आते थे और ये गाना सुनने की ज़िद करते थे, फरमाइश करते थे कल्याण जी आनंद जी भाई से। और उसी दौरान जो है Viju Shah ने, आ, इस गाने को सुना था, तब से उनके जहन में ये गाना जो है बसा हुआ था। जब Mohra बन रही थी, एक रोमांटिक नंबर की बात जब आई तो Rajiv Rai को Viju Shah ने ये धुन सुनाई, ये गाना सुनाया। लेकिन Rajiv Rai को लगा कि यार ये गाना इस ज़माने के हिसाब से बहुत स्लो है। तो Viju Shah ने क्या किया, उसे, आ, उस दौर के जो, आ, इंस्ट्रूमेंट्स थे, उस दौर का जो संगीत था, जो अरेंजमेंट्स होते थे 90s के, उसके हिसाब से इस गाने को बनाया और Pankaj Udhas जी से और Sadhna Sargam जी से ये गाना गवाया। आ, फिर भी Rajiv Rai जो है बहुत कन्विंस नहीं थे इस गाने को लेकर। तो Viju Shah ने कहा कि आप इस गाने को लगातार सुनिए रिपीट मोड पे, तो आपकी राय ज़रूर बदलेगी। और ऐसा हुआ। Rajiv Rai ने जब कुछ दिन ये गाना सुना लगातार, वो वापस Viju Shah के पास आए और बोले कि यार ये गाना तो मास्टरपीस है। और आखिरकार वही हुआ। ये गाना जब रिलीज़ हुआ तो जाहिर तौर पर पॉपुलर नंबर्स जो थे फिल्म के, उसके मुकाबले ये लेट चला, लेकिन जब लोगों ने फिल्म में ये गाना देखा तो वो इसके मुरीद हो गए। और आज भी Pankaj Udhas साहब के, आ, पसंदीदा जो उन्होंने गाए हैं गाने, उनमें ये गाना रखा जाता है। उनके फैंस आज भी इस गाने को सुनना पसंद करते हैं। साइड बी का तीसरा और चौथा गाना जो है वो भी Na Kajare Ki Dhar के अलग-अलग वर्जन है। इसमें जो तीसरा गाना है वो पूरी तरह सोलो सॉन्ग है Pankaj Udhas साहब का, और चौथा जो गाना है वो सोलो है, अ, Sadhna Sargam जी का। एक और इंटरेस्टिंग बात मुझे याद आ रही है, जब इस गाने के फीमेल वर्जन के लिए, अ, Indivar साहब को बुलाया गया कि वो इसके, अ, फीमेल वर्जन लिखे, अ, लड़की के तरफ से जो गाए जाने वाले बोल हैं वो लिखें, तो Indivar साहब ने लिखे तो, और जब Viju Shah ने उन्हें बताया कि जो ओरिजिनल गाना ये है ये भी आप ही ने लिखा है, तो Indivar साहब को यकीन ही नहीं हुआ, उन्हें वो याद ही नहीं आ रहा था, वो मेमोरी, अ, रिकलेक्ट नहीं कर पा रहे थे अपने कि सेवेंटीज़ के दौर में उन्होंने ये गाना लिखा था कल्याण जी भाई आनंद जी भाई के लिए, और मुकेश जी ने ये गाया था। खैर उन्होंने, क्योंकि वो भी बहुत अच्छे दोस्त थे कल्याण जी भाई आनंद जी भाई के, तो उन्होंने फ्री में ये जो फीमेल वर्जन वाला गाना है ये लिख दिया था।
साइड बी का पांचवा और आखिरी गाना सेम वही गाना है जो साइड ए का पहला गाना था, Tu Cheez Badi Hain Mast Mast. यहाँ पर ये गाना हो जाता है मैं चीज़ बड़ी हूँ मस्त मस्त। Kavita Krishnamurthy का सोलो सॉन्ग है ये और Anand Bakshi साहब ने जैसे कि इसके लिरिक्स लिखे थे। ये गाना पूरी धुन और म्यूज़िक वैसे ही है, बस ये है कि ये सोलो Raveena Tandon पर आ, फिल्माया गया था। आ, फिल्म के क्लाइमेक्स से पहले ये गाना होता है और फिल्म के शुरुआती दौर में जब ये फिल्म रिलीज़ हुई थी तो ये गाना नहीं था, ऐसा मैंने पढ़ा है। बाद में ये जो गाना है ये रखा गया था फिल्म में जब ये गाना और ये फिल्म हिट हो गए थे। दोस्तों, साल 1994 का सबसे पॉपुलर एल्बम था हम आपके हैं कौन, और उसके बाद सबसे पॉपुलर एल्बम बना था Mohra का। करीब 45 लाख यूनिट इस एल्बम की बिकी थी। और उसी साल एक और बड़ा एल्बम था दिलवाले। दिलवाले के म्यूज़िक पर भी हम कभी बात करेंगे, जो कि बहुत लोकप्रिय एल्बम है 90s के। तो जाहिर तौर पर Cassette Classics के किसी एपिसोड में दिलवाले पर भी हम बातचीत करेंगे। तो दोस्तों, इस एपिसोड में बस इतना ही। I am sure कि आपको बहुत मज़ा आया होगा प्रदीप और मेरे साथ, और Mohra पर ये जो भी बातचीत हमने की इसके म्यूज़िक को लेकर, इस फिल्म को लेकर, वो आपके लिए नॉस्टैल्जिक रही होगी। गुजरे दौर की यादों की एक सैर आपने की होगी। और बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का जो आप ये वीडियोस देख रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं और हमसे राब्ता इसी तरह बनाए रखिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले किसी एपिसोड में किसी नई कैसेट के ऊपर बात करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत अपना ख्याल रखिए और मुझे दीजिए इजाज़त।